Future Continouos Tense, इस टेंस को किस सिचुएशन में यूज़ किया जाता है उसे हम डिटेल में समझेंगे। प्रीवियस वीडियो यानी फ्यूचर Indefinite Tense में भी हमने फ्यूचर में होने वाले इंसिडेंट की बात की थी, बट वो सिचुएशन डिफरेंट था। अब क्योंकि ये Future Continouos Tense है तो यहाँ पे कोई भी एक्शन फ्यूचर में किसी पर्टिकुलर टाइम से कंटिन्यू रहेगा। इसे एक सिचुएशन के थ्रू समझते हैं। सपोज कल सुबह 10 बजे मेरे घर पूजा शुरू होगी। मैंने अपने दोस्त को पूजा में इनवाइट किया तो उसने कहा कल 10 बजे मैं तो बिजी रहूँगी, मैं 11 बजे तक आऊँगी। तो मैंने कहा ठीक है, कल जब तुम आओगी पूजा हो रही होगी। यानी कि हमारी कन्वर्सेशन अभी प्रेजेंट में हो रही है और हमारी प्लानिंग हो रही है आने वाले कल के किसी स्पेसिफिक टाइम की, जहां कोई एक्शन कंटिन्यू रहेगा कुछ समय के लिए। तो ये है Future Continouos Tense। For example, 2 घंटे बाद सीमा खाना बना रही होगी। तो यहाँ हम प्रेजेंट में सीमा के बारे में बात कर रहे हैं कि 2 घंटे बाद सीमा खाना बना रही होगी। बनाएगी नहीं, ये फ्यूचर Indefinite Tense हो जाएगा। बना रही होगी, यहाँ हम अंदाज़ा लगा रहे हैं यानी प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि 2 घंटे बाद सीमा खाना बना रही होगी। अभी वो फ्री है, तो जो भी आपको पूछना है या जो भी हेल्प लेना है अभी करवा लो, नहीं तो 2 घंटे बाद वो बिजी हो जाएगी। तो जब भी हम इस सेंस में बात करते हैं, सिचुएशन कुछ इस तरह का होता है, तो Future Continouos Tense को यूज़ किया जाता है। सबसे पहले हम कुछ अफर्मेटिव सेंटेंस देखेंगे। इसका स्ट्रक्चर होगा subject plus will plus be plus verb की first form plus I N G plus object. तो सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर विल, उसके बाद बी, देन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी, उसके बाद ऑब्जेक्ट। इस टेंस में हेल्पिंग वर्ब विल के साथ बी का यूज किया जाता है। अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। अगले हफ्ते वे मुंबई से वापस आ रहे होंगे। They will be coming back from Mumbai next week. कल हम 2 बजे मार्केट जा रहे होंगे। We will be going to market tomorrow at 2 o'clock. सीमा खाना बना रही होगी। सीमा will be cooking. तो ये सारे सिंगल सेंटेंस हुआ। आगे हम डबल सेंटेंस को कैसे फॉर्म करना है ये सीखेंगे। फिलहाल नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनाते हैं ये देखते हैं। तो जब भी हम नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो हेल्पिंग वर्ब विल बी के बीच में नॉट यूज़ करेंगे। जैसे subject plus will plus not plus be प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। तो स्ट्रक्चर में जो भी चेंजेज होगी वर्ब से पहले होगी, बाकी सारा स्ट्रक्चर सेम रहेगा। एग्जाम्पल है, अगले हफ्ते वे मुंबई से वापस नहीं आ रहे होंगे। They will not be coming back from Mumbai next week. हम कल दो बजे मार्केट नहीं जा रहे होंगे। We will not be going to market tomorrow. Seema खाना नहीं बना रही होगी। Seema will not be cooking. अब जब इंटेरोगेटिव सेंटेंस फॉर्म करेंगे तो ये सब्जेक्ट के जस्ट पहले हेल्पिंग वर्ब विल को प्लेस करेंगे, देन सब्जेक्ट, उसके बाद be, then rest of the sentence और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। क्या वह तस्वीर बना रहा होगा? Will he be drawing a picture. क्या सीमा खाना बना रही होगी? और जब हम इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो सेम स्ट्रक्चर रहेगा, सिर्फ सब्जेक्ट के बाद नॉट का यूज होगा। जैसे, क्या वह तस्वीर नहीं बना रहा होगा? Will he not be drawing a picture. क्या वे लोग कल शाम को पार्क में नहीं खेल रहे होंगे? Will they not be playing in the park tomorrow evening. और जब हम डब्ल्यू एच वर्ड्स वाले इंटेरोगेटिव क्वेश्चन फॉर्म करेंगे तो सेम स्ट्रक्चर रहेगा, सिर्फ हेल्पिंग वर्ब विल के पहले डब्ल्यू एच वर्ड्स को यूज़ करेंगे। अब कुछ डब्ल्यू एच वर्ड्स वाले सेंटेंस देखेंगे। जैसे, वह खाना क्यों बना रही होगी? Why will she be cooking food. कल शाम को वे कौन से पार्क में खेल रहे होंगे? In which park will they be playing tomorrow evening. वे लोग पटना कब जा रहे होंगे? When will they be going to Patna. तो ये था सिचुएशन वन जिसमें हम सिंगल सेंटेंस फॉर्म करते हैं। अब सिचुएशन टू जिसमें डबल सेंटेंस फॉर्म किया जाता है। तो चलिए कुछ डबल सेंटेंस वाला सेंटेंस देखते हैं। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, जब तुम आओगी पूजा हो रही होगी। तो ये थे, तो ये डबल सेंटेंस वाला सेंटेंस है। जैसे जब तुम आओगी, ये एक फर्स्ट सेंटेंस है, और पूजा हो रही होगी, ये एक सेकंड सेंटेंस है। और जो फर्स्ट सेंटेंस है उसके लिए प्रेजेंट Indefinite Tense यूज किया जाता है, और जो सेकंड सेंटेंस जिसमें रहा होगा, रही होगी आए, उसके लिए Future Continouos Tense यूज किया जाता है। तो पहले इसका स्ट्रक्चर देखते हैं।
When plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म। सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो, और अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है तो वर्ब में एस या S, then object, then comma, फिर subject plus will plus be plus verb की first form plus I N G then object. तो ये जो फर्स्ट स्ट्रक्चर है ये है प्रेजेंट Indefinite Tense, उसके बाद कॉमा, और सेकेंड स्ट्रक्चर है Future Continouos Tense। अब कुछ एग्जाम्पल देखेंगे। जब मैं ऑफिस से घर आऊँगा मेरी माँ खाना बना रही होगी। When I come to home from office my mother will be cooking food. तो सबसे पहले हमने कंजक्शन व्हेन का यूज़ किया, उसके बाद जो फर्स्ट क्लॉज है उसके लिए प्रेजेंट Indefinite Tense और जो सेकंड क्लॉज है उसके लिए Future Continouos Tense यूज़ किया। अब हम इस सेंटेंस को इस तरह से भी फॉर्म कर सकते हैं, जैसे my mother will be cooking food when I come to home from office. तो इस तरह से भी फॉर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, जब तुम बस स्टॉप पहुंचोगे वह तुम्हारा इंतज़ार कर रही होगी। When you reach at bus stop she will be waiting for you. तो ये थे डबल सेंटेंस वाले सेंटेंस। आई होप ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning, keep practicing.